हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों आज हम class 12 maths के चैप्टर 7 इंटीग्रल्स की exercise 7.4 के क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 10, 11, 12 इस टाइप से हम चेक करेंगे। तो देखो दोस्तों, इस exercise 7.4 में ना मैंने क्वेश्चंस की तीन कैटेगरी बना रखी है। क्वेश्चन नंबर 1 से लेके क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, ये बहुत आसान क्वेश्चन है, ये हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। फिर है टाइप 2, क्वेश्चन नंबर 10 टू क्वेश्चन नंबर 15, जो कि हम आज कवर करेंगे। फिर क्वेश्चन नंबर ये टाइप 3 है, क्वेश्चन नंबर 16 टू क्वेश्चन नंबर 23, ये हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो आज जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10 से क्वेश्चन नंबर 15, देखो ये क्वेश्चन है, इनमें भी आपको सभी क्वेश्चंस करने की ज़रूरत नहीं है। मैं कुछ क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, आप जो बचे हुए क्वेश्चन है वो सोल्व कर लेना, ठीक है। तो एक तरीके से हम सारे कंसेप्ट तो कवर हो जाएंगे, इनमें आप 2-3 क्वेश्चन करोगे ना तो सारे के सारे क्वेश्चंस का कंसेप्ट कवर हो जाएगा। यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन नंबर 13 एंड क्वेश्चन नंबर 15, ये एक ही टाइप के क्वेश्चन है, तो इनमें से हम क्वेश्चन नंबर 15 कर लेंगे। फिर Question 11 और अच्छा 11 में आपको मैं एक मेथड सिखा दूंगा, वो बाकी सब में काम आ जाएगी। 11 थोड़ा सा डिफरेंट है। फिर क्वेश्चन नंबर 12 एंड क्वेश्चन नंबर 14 में Question 12 हम ट्राई कर लेंगे। तो इस exercise 7.4 में एक चीज़ तो आपको आनी ही चाहिए, कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड, ये तो आपको आनी ही चाहिए। ये वैसे देखा जाए तो टेंथ क्लास या फिर नाइन्थ क्लास का टॉपिक है, एक क्वाड्रेटिक को देख के हम कैसे होल स्क्वायर बनाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस 7.4 इसमें ये कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड ज़रूरी क्यों है? एक तो इसके फॉर्मूलाज देखो, यहाँ पे जो फॉर्मूलाज है वो है 1 upon quadratic, 1 upon quadratic, 1 upon quadratic और 1 अपॉन रूट क्वाड्रेटिक, या फिर यहाँ पर भी रूट क्वाड्रेटिक और यहाँ पर भी रूट क्वाड्रेटिक। तो जैसे ये फॉर्मूला क्या है, x square minus a square है, a square minus x square है, x square plus a square है, ऐसे हैं। लेकिन अपना जो क्वेश्चन है वो 1 अपॉन क्वाड्रेटिक, ये तो जनरल क्वाड्रेटिक है। इस जनरल क्वाड्रेटिक को हमें एक इस टाइप से बनाना पड़ सकता है कि सारा का सारा एक्स एक ब्रैकेट में, उसका होल स्क्वायर माइनस फिर कांस्टेंट का होल स्क्वायर, ऐसे आ सकता है। फिर ऐसे ये ऐसा भी बन सकता है और x square plus a square ऐसा भी बन सकता है। तो उसके लिए हमें इस बिखरे हुए एक्स को समेटना आना चाहिए, मतलब कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड हमें आनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 से। ये मेथड अगर आपको नहीं आती बिल्कुल टेंशन मत लेना, मैं आपको इस क्वेश्चन में सिखा दूंगा और आगे वाले क्वेश्चन में भी सीखते रहेंगे। तो देखो अब यहाँ पर आते हैं, हम क्वेश्चन नंबर 11 को स्टार्ट करते हैं। ये है I equal to integration of one upon nine x square plus six x plus five dot d x. क्या किया जाए कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड के लिए? आपको ये देखो यहाँ पर हिंट ऐसे पकड़ने हैं। देखो भाई यहाँ पर अंडर रूट नहीं लगा हुआ नीचे की तरफ, तो यहाँ पर भी बिना अंडर रूट वाले जो स्टार्टिंग के तीन फॉर्मूले ना वो हमें लगाने हैं, लास्ट वाले अंडर रूट वाले फॉर्मूले नहीं लगाने, ठीक है। अभी इनको देखो, इन फॉर्मूलाज को देखो, यहाँ पर जो एक्स स्क्वायर है, वेरिएबल जो है ना, वेरिएबल का स्क्वायर, उसका जो कोएफिशिएंट है वो 1 है। यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट ये माइनस वन हुआ तो क्या हुआ, लेकिन है तो 1 ना। यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, 1 है।
तो यार यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, नाइन है, तो आप क्या करो इस पूरे में से, पूरे में से क्या कॉमन ले लो, नाइन कॉमन ले लो, ठीक है, पूरे में से ले लो नाइन। आप चाहो तो इसको अलग से सोल्व कर लो, लेकिन मैं अलग से नहीं कर रहा, मैं इसको यहीं पे सोल्व कर देता हूँ। तो I equal to नीचे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, नाइन, तो आप नाइन कॉमन ले लो, वन बाई नाइन आ जाएगा बाहर, इंटीग्रेशन ऑफ ऊपर वन और नीचे ऐसा हो जाएगा, देखो x square plus six x में से अगर आप नाइन कॉमन लोगे, सिक्स एक्स में से नाइन कॉमन लोगे तो क्या बचेगा, आ, इसको हम अलग से रफ में सोल्व कर लेते हैं, तो सिक्स एक्स बटा नाइन हो जाएगा। कॉमन लेना मतलब डिवाइड करके निकालना, तो तीन से काटेंगे तो क्या बचेगा, तीन से काटेंगे तो ऊपर बचेगा टू एक्स डिवाइड बाई नीचे थ्री, तो यहाँ पर क्या आएगा two x by three plus पाँच में से कॉमन लेंगे तो पाँच बटा नौ ये बच जाएगा डॉट डी एक्स, ठीक है। अब क्या करें, अब देखो दोस्तों यहाँ पर ना इसको हमें कंप्लीट स्क्वायर बनाना पड़ता, तो एक ऐसा कर सकते हो, एक तरीका तो ये है कि भाई x square plus two x divide by three है, तो ये एक टाइप से बन गया a square plus two a b. तो अब हमें क्या चाहिए, बी स्क्वायर चाहिए। बी स्क्वायर कहाँ से मिलता है, ये टू की जगह टू आ गया, ए की जगह एक्स आ गया क्योंकि इधर भी ए की जगह एक्स आ चुका था। तो यहाँ पे अब बच क्या गया, यहाँ पे वन बाई थ्री बच गया, तो वन बाई थ्री अपना क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। एक ये तरीका लगा सकते हो, वन बाई थ्री बी हो गया तो फिर वन बाई थ्री का स्क्वायर हम जोड़ भी देते हैं और घटा भी देते हैं, ठीक है। लेकिन इससे भी फास्ट तरीका ये है, देखो क्या, जो एक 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 एल्गोरिदम है वो फॉलो करो आप। एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, टू बाई थ्री, उसका आधा करो वन बाई थ्री, उसका स्क्वायर जोड़ दो और घटा दो, समझ गए। एक्स के कोएफिशिएंट का आधा, देखो one by nine integration of one upon ये है x square plus two x by three plus x का कोएफिशिएंट है टू बाई थ्री, उसका आधा one by three, one by three का स्क्वायर, वन बाई थ्री का स्क्वायर हम जोड़ देंगे और घटा देंगे, वन बाई थ्री का स्क्वायर प्लस यहाँ पे एक्स्ट्रा क्या है पाँच बटे नौ, उसको कैलकुलेशन से दूर रखते हुए यहीं पे रख देंगे। तो आप यहाँ पर देखोगे ना तो ये एक कंप्लीट स्क्वायर बन गया, इसको हम अलग से सोल्व कर लेंगे, ये कांस्टेंट तैयार हो गया। तो कुछ ऐसा हो जाएगा I equal to one by nine integration of one upon, ये किसका होल स्क्वायर हो गया, देखो a square plus two a b plus b square, तो ए है एक्स बी है वन बाई थ्री, तो x plus one by three का होल स्क्वायर हो गया। फिर माइनस, यार ये वन बाई थ्री का स्क्वायर क्या होता है, वन बाई नाइन हो गया है ना, इसका स्क्वायर क्या हो गया, माइनस का वन बाई नाइन हो गया ये, और इसके बगल में क्या है पाँच बटे नौ, तो यहाँ पे फाइव बाई नाइन हो गया। सोल्व करेंगे तो ये नाइन एल सी एम आ जाएगा, माइनस वन प्लस फाइव, तो ये फोर हो जाएगा ना, फोर बाई नाइन बन गया ये, तो यहाँ पे प्लस का four by nine dot d x. आप चाहो तो फोर बाई नाइन को टू बाई थ्री का होल स्क्वायर लिख सकते हो, कुछ इस प्रकार one by nine integration of one by, ये है x plus one by three का होल स्क्वायर और ये है टू बाई थ्री का whole square dot d x. अब यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला लगेगा, अब क्योंकि हमने कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड लगा लिया, यहाँ पे स्क्वायर बन भी गया, तो अब कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे सूटेबल है, तो ये बिना रूट वाले हैं ना, तो ये तीन फॉर्मूलाज लग सकते हैं। देखो एक्स, एक्स का मतलब ये यहाँ पर क्या है, ये जो वेरिएबल वाला पार्ट है वो, ये x plus one by three, और फिर माइनस, तो माइनस प्लस को तो बाद में देखेंगे, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर का मतलब क्या है, कॉन्स्टेंट वाला जो स्क्वायर है वो। देखो दोस्तों यहाँ पर दोनों पॉजिटिव है, तो ये प्लस माइनस वाला नहीं लगेगा, प्लस माइनस वाला ये भी नहीं लगेगा, ये लगेगा प्लस प्लस वाला। तो अगर इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स बटा ये x square plus a square, इसका integration one by a tan inverse x by a बन सकता है, तो अपने वाले का क्या बन जाएगा, सीधा सीधा कंसेप्ट ये लगा दो। और वैसे मैं यहाँ पर ऐसे भी कर सकता हूँ, देखो ऐसे है यहाँ पर, अगर हम इसको एक, एक मॉडिफाइड फॉर्म बताता हूँ इस फॉर्मूले की। अगर कभी ऐसा आता है डी एक्स बटा एक्स की जगह समझ लो ऐसा आ गया पी एक्स प्लस क्यू का स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ पर ए की जगह ए का स्क्वायर है, तो जिस प्रकार यहाँ पर क्या हुआ one by a tan inverse x by a, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा one by a tan inverse x की जगह ये आ जाएगा p x plus q divide by a की जगह तो ए है ही, और यहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट क्या है पी है, तो वो पी यहाँ पर फिर से डिवाइड में आ जाएगा, तो ये पी और ये वन बाई ए, ये वन बाई ए पी बना लेंगे, ठीक है। खैर अपने वाले में इतना कॉम्प्लिकेटेड है नहीं, p x plus q, x का कोएफिशिएंट पी, ऐसा कुछ नहीं है, अपने वाले में एक्स का कोएफिशिएंट वन ही है, तो फिर भी हम इसको इस फॉर्मूले के तहत ढाल देंगे। तो आंसर क्या बनेगा, इक्वल टू देखो वन बाई ए, अच्छा ये वन बाई नाइन तो पहले से चल रहा है क्वेश्चन में, इसको मत छेड़ो, multiply by one by a, इसका मतलब क्या है वन बाई ए, ए की जगह two by three multiply by tan inverse x की जगह क्या आ जाएगा वेरिएबल, मतलब ये variable part x plus one by three divide by a, a क्या है two by three, two by three, ठीक है, प्लस सी। वैसे ये बन गया अपना आंसर। इसको सोल्व कर लेंगे थोड़ा मॉडिफाई करके, तो I इक्वल टू ये तीन चला जाएगा ऊपर, वैसे तीन जो है वो इस नौ को तो काटेगा ही काटेगा, तो यहाँ पे तीन बच जाएगा, तीन और ये दो मल्टीप्लाई होके बन जाएगा वन बाई सिक्स। फिर यहाँ पे टेन इनवर्स, अंदर क्या होगा देखो ऐसा है कुछ टू बाई थ्री इस टाइप का है, तो ये तीन ऊपर चला जाएगा, है ना, तीन ऊपर की तरफ चला जाएगा, तो तीन जाके दोनों से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो x का क्या हो जाएगा थ्री एक्स प्लस ये तीन ऊपर जाएगा तो वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो बना लेगा वन डिवाइड बाई नीचे कितना है टू प्लस सी, ठीक है। ये तीन ऊपर जाके मैंने मॉडिफाई कर लिया, ये बन गया अपना क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर, ठीक है दोस्तों। इसमें हमने क्या सीखा देखो आप कंप्लीट देख लो इसमें क्या क्या किया हमने।
एक क्वाड्रेटिक था नीचे की तरफ, तो एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट था वो मैंने कॉमन ले लिया, फिर जो एक्स का कोएफिशिएंट है उसका आधा करके स्क्वायर जोड़ दिया और घटा दिया ताकि ये कंप्लीट स्क्वायर बन जाए। वो लोग अलग हो गया और कांस्टेंट अलग हो गया। फिर मैंने यहाँ पर पैटर्न देखा, उसके अकॉर्डिंग मैंने फॉर्मूला लगा दिया, ये x square plus a square वाला पैटर्न है, तो वो रख के फिर फॉर्मूला तो लग ही जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपने समझ लिया। अब हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और फोर्टीन में से क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कर लेते हैं। देखो दोस्तों ये है question number twelve, I equal to integration of one upon root seven minus six x minus x square. तो ये जो क्वेश्चन है ट्वेल्व वो similar to question number fourteen है। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर है, ये तो है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और ऐसा ही है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, दोनों वन अपॉन अंडर रूट में है, नीचे की तरफ अंडर रूट है। और देखो एक्स स्क्वायर का क्वेश्चन नेगेटिव है, इसमें भी नेगेटिव है, ठीक है। तो दोनों सेम टाइप के ही है, सेम स्टाइल से दोनों सोल्व होंगे। यहाँ पर आ, देखो कि इसको हम हमें किस फॉर्मूले में ढालना पड़ेगा आगे जाके। तो अंडर रूट वाला है, तो यहाँ पर देखो अंडर रूट वाले तीन फॉर्मूले हैं, इनमें से कोई ना कोई बनेगा। और आपको देखो साफ साफ लग रहा होगा कि यार यहाँ पे एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो क्या है, नेगेटिव है। एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, नेगेटिव है। तो जब हम इसको कंप्लीट स्क्वायर बनाएंगे ना, तब भी वो एक्स वाली चीज़ के बाहर माइनस लगेगा। तो इस ऑप्शन के इस ये जो ये पहला वाला फॉर्मूला ना, इसके चांस चांसेस ज़्यादा है under root of a square minus x square के। तो ऐसा कुछ बनेगा नहीं बनेगा देखेंगे। अभी फ़िलहाल हम इसको कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड से जो एक्स फैला हुआ ना यहाँ और यहाँ, इसको एक जगह बनाएंगे। देखो I equal to integration of one upon under root, फिर यहाँ पे है डी एक्स। यहाँ पे देखो क्या करो दोस्तों, ये जो सेवन है ना कांस्टेंट, इसको तो रख लो अभी अलग, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि हम अंदर से अंडर रूट माइनस कॉमन निकाल के बाहर निकाल लेंगे, नहीं, अंडर रूट है ना यार, ये अंडर रूट, ठीक है। अगर ये अंडर रूट नहीं होता तो कर लेते, लेकिन अंडर रूट से माइनस कैसे बाहर निकाल सकते हैं, कोई कांस्टेंट तो निकाल सकते हैं वन टू थ्री फोर, लेकिन नेगेटिव कैसे बाहर निकाल सकते हैं। तो आप एक काम करो, सात को तो रखो दूर, और जो एक्स वाली चीज़ें हैं इनमें से माइनस कॉमन ले लो। तो यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे तो ये एक्स स्क्वायर बच जाएगा प्लस का, और ये सिक्स एक्स बच जाएगा ऐसे, ठीक है, ऐसा बन गया। अब इसके बाद में क्या करें, यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा और अगली स्टेप पे फिर हम कुछ करेंगे, तो मैं यहीं पे कर देता हूँ। एक्स का ऑप्शन क्या है, सिक्स, सिक्स का आधा थ्री, तो थ्री का स्क्वायर आप जोड़ दो और घटा दो, तो यहाँ पे प्लस का थ्री स्क्वायर कर दिया और माइनस का भी थ्री स्क्वायर कर दिया, ठीक है, सिंपल है। एक्स का कोएफिशिएंट जो भी हो उसका आधा करके और उसका स्क्वायर जोड़ दो और घटा दो, ठीक है, ताकि बैलेंस हो जाए। अब देखो जो जोड़ा है वो यहाँ पे कंप्लीट स्क्वायर बना लेगा और जो घटाया है वो बाहर चल के साथ से मिल जाएगा। तो कुछ ऐसा हो जाएगा, integration of one upon under root of यहाँ से क्या बाहर निकलेगा, देखो ये निकलेगा माइनस का तीन का तीन का स्क्वायर, मतलब माइनस का नौ, माइनस का नौ जब बाहर निकला तो वो माइनस से मिल जाएगा, तो माइनस और माइनस नाइन हो जाएगा प्लस का नाइन, तो सेवन प्लस नाइन हो गया। यहाँ पे ये माइनस है तो माइनस, ये किसका होल स्क्वायर हो गया, x square plus six x plus three square, बोले तो आ, ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए है एक्स बी है थ्री, तो ये हो गया एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर, और ये मल्टीप्लाई में डी एक्स चल ही रहा है, ठीक है। ऐसा सेट कर लिया हमने, सेट करना पड़ता है यार, ऐसा बनता नहीं है ये क्वेश्चन। तो इंटीग्रेशन ऑफ ये क्या हो गया, one upon under root of ये सात और नौ कितना हो गया, सिक्सटीन, सिक्सटीन बोले तो किसका स्क्वायर हो गया, चार का स्क्वायर हो गया, माइनस, और ये एक्स प्लस थ्री, ये एक्स प्लस थ्री का whole square dot d x, ठीक है। अब देखो ये कैसा पैटर्न हो गया, ये कांस्टेंट माइनस वेरिएबल स्क्वायर, मतलब एक्स प्लस थ्री को वेरिएबल ही बोल रहा हूँ मैं पूरा का पूरा, कांस्टेंट का स्क्वायर माइनस वेरिएबल का स्क्वायर। तो देखोगे तो आप यहाँ पे ये वाला बन गया, ये फॉर्मूला बन गया, ये पूरा इससे मैच हो रहा है। ए स्क्वायर की जगह फोर स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर की जगह एक्स प्लस थ्री का स्क्वायर है, तो अपने फॉर्मूले में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, डाल दो वैल्यूज़ आप। क्या आंसर आएगा, sine inverse x by a, sine inverse x, x की जगह क्या आएगा, एक्स प्लस थ्री, और ए की जगह क्या आएगा, फोर आ जाएगा, ठीक है। तो इस फॉर्मूले के तहत आंसर क्या हो गया, साइन इनवर्स एक्स की जगह आ जाएगा x plus three divide by a की जगह क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा ऐसे, ठीक है। और ये बन जाएगा यहाँ पे प्लस का सी, ये आंसर बन गया। देखो कितना शॉर्ट एंड स्वीट तरीके से कर लिया ना हमने, कैसा किया, ये यहाँ पे एक्स स्क्वायर का ऑप्शन नेगेटिव था और अंडर रूट था, तो अंडर रूट से बाहर नहीं जाएंगे हम, ऑब्वियसली नहीं जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों एक्स वालों में से मैंने माइनस कॉमन ले लिया, ठीक है, क्योंकि एक्स वाले तो ऑब्वियसली एक, एक साथ आएंगे आएंगे, उन्हीं का तो कंप्लीट स्क्वायर बनेगा। तो उसके बाद में मैंने माइनस कॉमन लिया, फिर एक्स का कोएफिशिएंट का आधा करके उसका स्क्वायर जोड़ दिया और घटा दिया, तो फिर वैसे कंप्लीट स्क्वायर बन गया। जो घटाया उसको मैंने बाहर निकाल लिया। तो ऐसे मैंने अलग अलग कर लिया, कांस्टेंट अलग वेरिएबल अलग, ठीक है। ये फॉर्मेट बन गया a square minus x square और मैंने फॉर्मूला लगा दिया, ठीक है दोस्तों। ऐसा सिमिलरली आपको कर लेना है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। अब हम आगे बढ़ते हैं, तो अपने अब देखो क्वेश्चन नंबर इलेवन हो गया, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के अकॉर्डिंग फोर्टीन भी हो गया, क्वेश्चन नंबर दस, तेरह और पंद्रह, ठीक है, दस, तेरह और पंद्रह, इनमें से हम क्वेश्चन नंबर पंद्रह करेंगे, जो कि आपको थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है, वो मैं सोल्व कर दूंगा। आप तेरह कर लेना और दस ट्राई कर लेना, ठीक है। तो पंद्रह देखते हैं अब क्या है। देखो दोस्तों ये है question number fifteen, I equal to integration of one upon under root of x minus a x minus b, जो कि सिमिलरली कैसा है, आ, कैसे और दूसरे क्वेश्चन हो जाएंगे, क्वेश्चन नंबर दस और तेरह हो जाएंगे आपके। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो ये है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है ना, इसमें ऐसा है अंडर रूट और x minus x minus b, ऐसा ही है question number thirteen, x minus one x minus two, ए की जगह वन आ गया, बी की जगह टू आ गया, तो आंसर में भी वन और टू आ जाएगा। और क्वेश्चन नंबर टेन ऐसा है, अब ये इसके फैक्टर्स तो नहीं बन सकते, लेकिन जब हम इसको खोलेंगे ना, ये ब्रैकेट जो मल्टीप्लाई करेंगे वो बीच में करेंगे ही करेंगे, जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें ये ऐसा फैला हुआ एक्सप्रेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो देखो क्या करना है इसके अंदर, यहाँ पर सबसे पहले इसको मैं I equal to integration of, देखो x minus a x minus b है ना, अलग अलग ऐसे मल्टीप्लाई में, तो क्वाड्रेटिक बनाने के लिए तो पहले मैं ब्रैकेट खोल देता हूँ इनके, मतलब मल्टीप्लाई इनको आपस में कर ही देता हूँ। One upon under root x m minus a x minus b. वैसे तो ये टेंथ क्लास या एट्थ क्लास का फॉर्मूला होता है, डायरेक्ट फॉर्मूला याद करने के लिए बोला जाता है। अगर नहीं पता तो आप ब्रैकेट खोल लो, एक्स इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर और माइनस का बी एक्स बन जाएगा, ऐसे ये एक्स, फिर ये माइनस ए मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का ए एक्स बन जाएगा, तो कुल मिला के में माइनस ऐसा बन जाएगा minus a plus b x. Minus a जब माइनस बी से मल्टीप्लाई होगा तो प्लस का ए बी बन जाएगा, ठीक है, डॉट डी एक्स, ठीक है ना। ये समझ गए कैसे किया मैंने, ब्रैकेट खोल दो आप यही पाओगे, ठीक है, इसके अलावा और कोई एक्सप्रेशन नहीं आएगा। ये हो गया। अब क्या करें, अब हम कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड स्टार्ट करते हैं, कैसे कैसे बनाया जाए इसको। तो I equal to integration of one upon under root, यहाँ पर सबसे पहले एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ पर इसको भी लिख लेता हूँ a plus b x plus, अब जो x का कोएफिशिएंट है ए प्लस बी, उसका आधा a plus b by two, उसका स्क्वायर जोड़ दो और घटा दो, तो यहाँ पर a plus b by two है ना, x के कोएफिशिएंट का आधा जोड़ दिया और घटा दिया, मतलब a plus b by two का होल स्क्वायर घटा दिया, और जो ए बी है कांस्टेंट वो तो यहाँ पर आएगा ही आएगा, ठीक। कांस्टेंट जनरली ऐसे कंप्लीटिंग स्क्वायर में पार्ट नहीं लेता, डॉट डी एक्स, ठीक है दोस्तों। तो अगर कोई वैल्यू आएगी और भी एक ही जगह, जैसे क्वेश्चन नंबर तेरह और दस में आ रही है, तो भी आप ऐसे बना सकते हो। अब आगे I equal to ये क्या बना वो लिख लो, one upon under root of, देखो क्या बना, ये ए एक एक टाइप से ऐसा हो गया a square minus two a b plus b square. यहाँ पे टू दिख नहीं रहा, आप चाहो तो टू मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है। ए का काम कौन कर रहा है, एक्स, तो यहाँ पे एक्स हो जाएगा, फिर यहाँ पे माइनस है तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर बनेगा, और बी का काम कौन कर रहा है, a plus b by two, तो यहाँ पर a plus b by two ये आ जाएगा का होल स्क्वायर। ये जो एक्सप्रेशन है ये a x minus a plus b by two का होल स्क्वायर ही है। यहाँ पे जो माइनस है ये पूरे पे लगा हुआ है। फिर यहाँ पे देखो इसको सोल्व करना पड़ेगा यार, इसको मैं अलग से सोल्व कर लेता हूँ।
इसको मैं रफ में अलग से सोल्व कर लेता हूँ। यहाँ पर ये माइनस है तो माइनस, इसको खोलेंगे तो क्या बन जाएगा, ऊपर बन जाएगा A square plus B square plus two A B, नीचे की तरफ क्या है टू, तो टू ये लो, प्लस यहाँ पर क्या है ए बी, तो यहाँ पे ए बी आ जाएगा। इसको सोल्व करें तो एलसीएम ले लेता हूँ, देखें क्या बनेगा। यहाँ पर नीचे की तरफ टू आ गया, ये क्या बन गया माइनस ए स्क्वायर, माइनस को अंदर भेज दो, minus A square minus B square minus two A B, LCM लेंगे तो ये टू इससे भी मल्टीप्लाई होगा तो प्लस का टू ए बी, इससे ये कट गया, ये बच गया। इन दोनों में फिर से मैं माइनस कॉमन ले लेता हूँ तो ऐसा हो गया A square plus B square बटे दो, ठीक है। तो ये जो एक्सप्रेशन है ना, ये कौन सा, ये वाला एक्सप्रेशन, इसकी जगह मैं ये रख देता हूँ minus A square plus B square by two, तो यहाँ पे आ जाएगा minus A square plus B square by two, ठीक है दोस्तों। ऐसा बन गया, इसको सोल्व कर लिया मैंने, एलसीएम ले लुआ के ऐसा बन गया डॉट डी एक्स। तो अभी क्या करें, आगे की तरफ देखो आई इक्वल टू इसको, क्योंकि देखो पैटर्न क्या बन गया यहाँ पे, कंप्लीटिंग स्क्वायर कंप्लीट हो गया, माइनस ये कांस्टेंट आ गया, तो एक टाइप से किस टाइप का पैटर्न, देखो ये एक्स वाली चीज़ है और ये कांस्टेंट है, तो एक्स वाली चीज़ का स्क्वायर माइनस कांस्टेंट का स्क्वायर, मतलब ऐसा बना लेंगे अभी, और अंडर रूट ऊपर लगा हुआ ही है, अंडर रूट ऊपर लगा हुआ है तो यहाँ पर ये तीन फॉर्मूलाज अंडर रूट वाले में से मैच होगा। देखो एक्स का स्क्वायर है तो ये एक्स का स्क्वायर है ना, ये वाला बन जाएगा और ये वाला इनमें से होगा, यहाँ पे बीच में माइनस है तो ये वाला बन जाएगा अपना अंडर रूट एक्स स्क्वायर, मतलब ये एक्स वाला मतलब वेरिएबल वाला हो गया, माइनस कांस्टेंट का स्क्वायर, ये तो किसी का भी स्क्वायर नहीं है तो हम यहाँ पे अंडर रूट लगा के इसी का स्क्वायर लगा देंगे। अंडर रूट और दोनों स्क्वायर लगाने से ना कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसका आंसर ये बन जाएगा, फिर ये हम लिख देंगे। तो थोड़ा सा और इसको मैं लिख लेता हूँ, ऐसा कर लेता हूँ, integration of one upon under root x minus A plus B by two का होल स्क्वायर माइनस ये क्या बन जाएगा A square plus B square बटे दो के अंडर रूट का इसका भी whole square dot D x. वैसे आ, आगे ना आगे और आसानी से हो जाएगा ये क्वेश्चन। आई इक्वल टू देखो क्या बनेगा, आंसर क्या आने वाला है, ये log of this, log of x, तो लॉग ऑफ मॉडुलस सबसे पहले x, x बोले तो यहाँ पर जो भी वेरिएबल वाला स्क्वायर है ना वो, यहाँ पे वेरिएबल वाला पार्ट क्या है, ये है x minus A plus B by two, तो यहाँ पर वो आ जाएगा x minus A plus B by two. यहाँ पे सिंपली x है, एक्स स्क्वायर तो नहीं है ना, तो यहाँ पर सिंपली यही आ जाएगा, लीनियर आ जाएगा। फिर यहाँ पे बीच में प्लस, यहाँ पे क्या है प्लस है, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा प्लस आ जाएगा। फिर under root x square minus A square, तो अंडर रूट ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन आ जाएगा। एक्स स्क्वायर बोले तो x minus A plus B by two का होल स्क्वायर माइनस ये आ जाएगा under root of A square plus B square by two का होल स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पर मॉडुलस प्लस सी। देखो दोस्तों ये जो एक्सप्रेशन है ना, ये एक्सप्रेशन ये का यही है, इसका मतलब क्या है, ये है, मतलब हम वापस आ जाएंगे, ये आ सकता है, ये आ सकता है और वापस ये क्वेश्चन भी आ सकता है। मतलब ये पूरा क्वेश्चन ही मॉडिफाई होकर ऐसा बन गया था, है ना, जिसको हमने यहाँ पर लिख दिया। तो इस मॉडिफाइड एक्सप्रेशन को आप वापस क्वेश्चन जैसा दिखा सकते हो। तो मैं यहाँ पर वापस क्वेश्चन ही छाप दूंगा, आई बराबर log of modulus x minus ये a plus b by two plus under root of ये, इसको जब सोल्व करेंगे ना, वापस सेट करेंगे तो वापस ये क्वेश्चन जैसा ही बन जाएगा, क्योंकि हमने इस अंडर रूट से ना तो कोई चीज़ बाहर निकाल ली और ना ही बाहर से हमने अंदर लाई है, ठीक है। तो इसको वापस सोल्व करेंगे तो मिल जाएगा हमें x minus a x minus b का ये मल्टीप्लिकेशन और ये मॉडुलस क्लोज प्लस सी, ऐसा हो गया। तो आप कोई सा भी आंसर दे सकते हो, वो भी दे सकते हो, लेकिन वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगता है, स्क्वायर वगैरह वापस खोलने पड़ेंगे, क्योंकि बाकी अब बाद में और कोई काम है नहीं इसका, है ना, स्क्वायर वगैरह का। स्क्वायर वगैरह का काम यहीं तक था कि हमें पैटर्न पता चल जाए कि फॉर्मूला कौन सा लगेगा। तो ये बन गया अपना क्वेश्चन, ठीक है दोस्तों, ये इस प्रकार हमने किया है। तो बचे हुए क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस कर लेना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Thank you very much.